ये जो भी हैजिंग वेजिंग है, आप स्ट्राइक प्राइस चूज़ करने के कौन कौन से तो ट्रिक्स सब लोग बताते हैं, है ना, कि फ़लानी स्ट्राइक प्राइस ये कर लो, दो मिनट में पच्चीस हज़ार रुपये। अभी सुबह हमको शायद वीडियो मेरे पेज पर आया था कि पंद्रह मिनट में पूरा लॉस रिकवर करें। ऐसे ऐसे वीडियोस आते हैं कि मतलब कुछ मैजिक ही होने वाला है, कुछ यूं हो जाएगा और आप सीधे करोड़पति बन गए। Hello traders and welcome to the studio members. Dixon को आज के दिन हम ट्रेड कर रहे हैं। इसके अंदर वॉल्यूम्स के बहुत अच्छे ब्रेकआउट्स हुए हैं, कई दिनों से ज़्यादा की volume आज आप देखोगे। हालांकि हायर डेली टाइम फ्रेम पर आपको शो ना हो, लेकिन लोअर टाइम फ्रेम पर बहुत आसानी से चीज़ दिख जाती है। हमें लग रहा है कि करीब ये एक, एक महीने से ज़्यादा का टाइम है जब इतनी volume हमें डिक्सॉन के अंदर देखने को मिली है। लास्ट टाइम यहाँ पर थी और उसके पहले। चलिए, अच्छा, ऐसा डेली टाइम फ्रेम पर इसलिए होता है ना कि लोअर टाइम फ्रेम पर सबसे पहले मार्केट शो कर देती है वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट, एंड इसके बाद में फिर डेली टाइम फ्रेम पर शो होता है। क्योंकि डिक्सॉन डेली टाइम फ्रेम पर एक रेजिस्टेंस को फेस कर रहा था और आज जिसने अप साइड की तरफ ब्रेकआउट दिखा देने के बाद में ऊपर की दिशा में गया और वापस से रेंज के अंदर आ गया। और ये रेंज कौन सी थी? हमारी ट्वेल्थ ऑफ मई की रेंज। प्राइस हमारा ट्वेल्थ ऑफ मई की रेंज के बाहर वैसे भी नहीं निकल पाया था, बिकॉज ये देखिए कुछ पॉइंट्स बने थे ये वाले, इसके बाहर गया, वापस से नीचे की तरफ आ गया। बाद में देखिए ये वाली जो कैंडल जिसने अप साइड की तरफ ब्रेकआउट किया था, इसने एक मदर कैंडल फॉर्म कर दी। एक दो दो दिन से मार्केट एक रेंज के अंदर रुकी हुई है और आज क्या हुआ कि वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट पे प्राइस मेरा अप साइड की तरफ जाने की कोशिश में अपने ब्रेकआउट्स को फेल करके सीधे नीचे की तरफ गया। आज का जो ट्रेड है, दो दिन पहले मार्केट में एक हाई लगा था जो कि इस कैंडल ने लगाया था, आपकी ग्यारह बजे की कैंडल थी, ट्वेल्थ ऑफ मई की कैंडल। इस कैंडल के जस्ट हाई पर हमने अपनी एंट्री ली है। सो एंट्री का जो प्राइस है वो यहाँ से हम लोग देख लेते हैं। टू फिफ्टी क्वान्टिटीज़ को हम लोग यहाँ पे ट्रेड कर रहे हैं। टू नाइन सिक्स नाइन ये अपना ट्रेड एग्जीक्यूशन का प्राइस है। एंड ऑर्डर में अभी शायद स्टॉप, हाँ स्टॉप लॉस का ऑर्डर नहीं लगा है, तो जल्दी से पहले चल करके स्टॉप लॉस लगा देते हैं। मार्किंग्स तो फिलहाल हमने कर दी है, बट एक्चुअल स्टॉप लॉस नहीं लगा है। तो two nine eight two point five zero copy, okay, square of N S C, sorry ये तो ऐसे लिमिट हो गया, एस एल मार्केट, ओके। तो ऑर्डर बुक 250 क्वांटिटीज two nine eight two point five zero पर स्टॉप लॉस है एंड सेल टू नाइन सिक्स नाइन पर। ठीक ही मूवमेंट हो रहा है। हालांकि अभी के जो स्टॉक्स की मूवमेंट चल रही है ना, बहुत बढ़िया मूवमेंट चल रही है एक तरह की, कि निफ्टी या बैंक निफ्टी में भी हम इतनी अच्छी मूवमेंट नहीं देख पा रहे हैं जितनी हम स्टॉक्स के अंदर देख रहे हैं। तो आज का भी हमें ऐसा लग रहा है कि डिक्सॉन उम्मीद से ज़्यादा का मूवमेंट हमें शो कर जाएगा। कल भी देखिए जितने स्टॉक्स हमने आप लोगों के साथ शेयर किए थे, काफ़ी अच्छे स्टॉक, जैसे कि हिंदुस्तान पेट्रोलियम, उसने तो अपना एंट्री कंफर्मेशन दिए ही नहीं। महिंद्रा एंड महिंद्रा ने हम लोगों को एक परसेंट से ज़्यादा, करीब डेढ़ परसेंट का मूवमेंट दिखाया था। तो स्टॉक्स के मूवमेंट इस वक्त बहुत एक तरह से कह सकते हैं सेटिस्फाई मूवमेंट हो रहा है। वही चीज़ डिक्सॉन के अंदर। अब डिक्सॉन के अंदर देखिए ये पूरा एक गैप है, हमें ऐसा लग रहा है कि प्राइस अपने इस अगर नाइन फिफ्टीन के लो तक आ गया प्रॉफिट तो हमें वहीं पर अच्छा खासा दिख जाएगा। बट हमें मालूम है कि प्राइस कल की जो कैंडल, ये जो गैप फिल हुए हैं ना आज के दिन में, इस गैप को ये फिल कर सकती है। तो अगर ऐसा होता है तो बहुत अच्छी बात है। क्लियर। सो स्टॉप लॉस हमारे यहाँ पर लगा हुआ है एंड इस जगह पर हम लोगों ने डिफाइन कर लिए एंड टारगेट्स के लिए हम वेट करें 2915 का। सो जैसे ही हम आप प्रॉफिट्स बुक करते हैं, कोई बड़ा मूवमेंट होता है तो हम आपको इन्फॉर्म करते हैं। <laughs> 915 का लो जाते ही कितना बड़ा एक लो बना दिया प्राइस ने। अब 915 के लो के नीचे क्यों? क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे स्टॉप लॉसेस वगैरह लगे होते हैं और कई सारे ऑर्डर एग्जीक्यूटेड होते हैं। तो जैसे ही 915 का लो या हाई ब्रेक होता है तो एक मूवमेंट मिलता ही मिलता है। सो ये और कुछ नहीं, जस्ट यही है। और ऐसा नहीं कि एकदम से मार्केट नीचे चली जाएगी। अभी यहाँ पर ब्रेकआउट्स अगर हुए हैं तो एक जो नेचर होता है प्राइस का कि ब्रेकआउट होने के बाद में हो सकता है कि यहाँ से प्राइस थोड़ी देर और साइड वे हो, मे बी चांस है कि यहाँ से थोड़ा सा और ये साइड वे हो एंड इसके बाद में कोई मूवमेंट आप देखोगे, अगर इसको नीचे जाना है तो नीचे या फिर अप साइड में जाना है तो अप साइड। कुल मिलाकर के अगर किसी मेजर कैंडल का ब्रेकआउट हुआ है तो जस्ट उसके ब्रेकआउट हो जाने भर से तुरंत ट्रेड नहीं कर दिया जाना चाहिए। वहाँ पर थोड़ा सा वेट करो, रुको, वरना ऐसे ही अगर हम लोग एग्रेसिव ट्रेड कर देंगे तो I am damn sure कि आपको कभी भी जस्ट अगर आपकी 915 का लो एक मेजर कैंडल, आप इसको अगर मास्टर कैंडल मानते हो तो 2932 आपका ये एक पॉइंट है। आप क्या चाहते हो कि 2932 या फिर बहुत ज़्यादा हो जाए तो 2930 तक हमको एंट्री मिल जाए, बट कभी भी ऐसा होगा नहीं। प्राइस में ब्रेकआउट हुआ एकदम से यहाँ नीचे की तरफ आपको एंट्री लेनी पड़ेगी और आप मार्केट प्राइस पे जाने की कोशिश करोगे, हमेशा ब्रोकर आपको महंगा प्राइस ही देगा। हो सकता है वो उतने पर आपके ट्रेड्स एग्जीक्यूट कर दे जहाँ पर प्राइस गया ही नहीं है। ऐसा बहुत बार होता है कि प्राइस मान के चलिए अभी जो चल रहा है ये सात रुपये पर है और आपको प्राइस मिल रहा है छः रुपये पचास पैसे पर। आप देखोगे अरे छः रुपये पचास पैसे तो गए नहीं और वहाँ पर हमारा ऑर्डर एग्जीक्यूटेड है। ऐसा ही होता है। अगर आप मार्केट प्राइस पर एंट्री लेने की कोशिश करोगे या एग्रेसिव एंट्री लेने जाओगे ना तो आपको प्राइस हमेशा महंगा मिलेगा। इस वजह से कुल मिलाकर के कहने का मतलब सिर्फ इतना है कि किसी भी मेजर कैंडल के ब्रेकआउट हो जाने भर से आप तुरंत ट्रेड एग्जीक्यूट मत कर दो, थोड़ा सा रुक जाओ, वेट कर लो, है ना। जैसे यहाँ पर देखिए क्या हुआ था ना, जब हमने ट्रेड एग्जीक्यूट किया है तो प्रीवियस हमारी मास्टर कैंडल के जस्ट हाई पर हमने अपनी एंट्री ली, उसके ऊपर नहीं उसके नीचे नहीं। स्टॉप लॉस भी यहाँ पर जो थ्री मिनट्स का टाइम फ्रेम है यहाँ पर आप देखोगे कि प्रॉपर एक स्विंग लगा हुआ है, जस्ट अपनी उस इंपॉर्टेंट कैंडल के हाई के ऊपर हमने अपना स्टॉप लॉस रख दिया। कोई भी एक्टिविटी हो उसके पीछे एक प्रॉपर रीज़न होना चाहिए कि क्यों आप कर रहे हो। दैट्स इट. एंड इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट है इलेवन थाउजेंड के अराउंड, इसको एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं, इलेवन थाउजेंड एट हंड्रेड के आसपास का है। चलिए तो टारगेट्स के पास हम लोग करीब पहुंचने ही वाले हैं। वेट करते हैं, जैसे यहाँ पर प्रॉफिट बुक करते हैं इन्फॉर्म करते हैं, क्योंकि अब मार्केट क्लोज होने वाली है एंड यहाँ पर हम लोग कुछ पैसे से चूक गए, क्योंकि जो हमारा टारगेट प्राइस था 2915.30 एग्जैक्ट हम इस एरिया तक का वेट कर रहे थे कि प्राइस अगर यहाँ तक आएगा तो फिर यहाँ से हम बाहर निकल जाएंगे। सेंस यही है कि 0.25 पैसे से अपना टारगेट रह गया, तो अभी किसको मालूम है कि प्राइस 0.25 पैसे का टारगेट डन नहीं करेगा या ये अप में जा रहा हो सकता है एक स्पाइक आए, जैसे कि कल के डेट में हुआ था ना, महिंद्रा एंड महिंद्रा में कि प्राइस कल में क्या हुआ था कि प्राइस यहाँ तक आया और फिर से ब्रेकआउट किया और नीचे चला गया। तो हमारे टारगेट्स क्या थे, टू नाइन वन फाइव थे, सारे प्रॉफिट्स तो हमने यहीं पर बुक कर लिए थे, जो भी फर्स्ट टारगेट था हमारा। बाद में प्राइस और नीचे चला गया। तो जैसे प्राइस हाइस को ब्रेक कर रहा था, कहीं ना कहीं तो ये होता है कि यार अभी मूवमेंट में मज़ा नहीं आ रहा है, और क्योंकि इसने हाइस ब्रेक कर दिए तो हो सकता है रेजिस्टेंस ब्रेक हो रहे हैं, प्राइस वापस नीचे ना आए। फिर भी जो भी ये एनालिसिस है, ये ओवर एनालिसिस की कैटेगरी में आता है। ये एनालिसिस हम लोग करते हैं मार्केट में एंट्री लेने से पहले, ना कि मार्केट में एंट्री लेने के बाद। किसी भी स्टॉक में अगर आपने एंट्री ले ली तो अब उसके बाद में या तो टारगेट या स्टॉप लॉस। मज़ा नहीं आया, पता है करीब बारह तेरह हज़ार रुपये का प्रॉफिट दिख रहा था, बारह हज़ार से ज़्यादा, तेरह हज़ार नहीं बारह हज़ार कुछ रुपये का प्रॉफिट दिख रहा था, बट सडन मूव अपसाइड की तरफ आया और निकल गया। तो बारह सौ से हम लोग बारह बारह हज़ार से बारह सौ पर आ गए। पेस्ट ऑर्डर लग चुका है आई थिंक के one nine six two point four five. Price कहीं जा रहा है, अप में डाउन में किसी मूवमेंट में जा रहा है, जाने दो उसको, हड़बड़ी नहीं कि जो भी है हमें निकलना है किसी प्राइस पर है और जल्दबाजी में किसी प्राइस पर। कॉन्फिडेंस रखना पड़ता है अपनी एनालिसिस के ऊपर, अपना जो बिलीव है स्ट्रांग होना चाहिए। जिस तरह से हम लोग रीड करते हैं, जैसे ट्रेडिंग करते हैं, हमें मालूम है क्या प्राइस है। अभी एग्जिट्स तो हुए नहीं है, टू नाइन फाइव जीरो, कोई बात नहीं, प्राइस आएगा नीचे आएगा, वो two nine six two point four five touch करेगा, करना चाहिए इसको, तो तभी हम लोग एग्जिट करेंगे। कोई भी जल्दबाजी में किसी हड़बड़ी नहीं करिए, क्या करें, प्राइस तो अपसाइड की तरफ जा रहा है, रेड कैंडल बन रही है, ग्रीन बन रही है, यहाँ पर क्या हो रहा है, दो सौ पचास रुपये ज़्यादा हो रहे हैं, सौ रुपये कम हो गए, या तो दो सौ ज़्यादा हो गए, फिर से कम हो गया, क्या करें क्या करें, चलो एग्जिट कर देते हैं। बहुत हद तक आप चोट खा जाते हो इन सारी चीज़ों से। वेट करो, दो चार पॉइंट का नुकसान होगा, होने दो, लेकिन ये अपना एक दिन का काम नहीं है, ये रोज़ का काम है। तो इस तरह से करते हुए फिर हम अपने आप को और नुकसान पहुंचाते हैं और अपने आप को कमज़ोर करते हैं। अभी ऑप्शन ऑप्शन तो हम लोग कर नहीं रहे कि एंट्री ली एग्जिट कर गए, कितना हो गया, ओह दो सौ रुपये का प्रॉफिट हो गया, फिर से एंट्री ली फिर एग्जिट करके, देखो अब हम लोग निकल चुके होंगे यहाँ से, आई थिंक निकल गई सारी क्वान्टिटीज। <laughs> एक हज़ार छः सौ सैंतीस को बहुत बड़ा प्रॉफिट नहीं है, ठीक है। अभी तो इसमें तुम्हारी करीब साढ़े तीन चार सौ रुपये ब्रोकरेज ही जाएगी, साढ़े तीन सौ रुपये के करीब। क्या अभी क्या बोल रहे थे हम लोग, हाँ अब यहाँ पर ऑप्शन वगैरह तुम लोग कर नहीं रहे हैं कि बस एंट्री ली एग्जिट कर गए, क्योंकि उसमें हमें मालूम है कि जो भी ऑप्शन वगैरह कर रहा है उसको उसकी हकीकत पता है। अगर ढंग से नहीं आपने किया ना तो ये जो नाइन्टी, नाइन्टी फाइव परसेंट या जितने भी वट एवर फिगर बताया जाता है, नाइन्टी या नाइन्टी वन परसेंट जो भी है, इतने लोग फेल होते हैं ना, ये सच बात है, वाकई फेल होते हैं और फेल होते रहोगे सही प्रोसेस में अगर नहीं आ गए तो। आप ऑप्शन ट्रेडिंग करके प्रॉफिटेबल नहीं हो सकते। आप प्रॉफिटेबल हो तब आप ऑप्शन ट्रेडिंग कर सकते हो।
लेकिन आप ये कहो कि हम ऑप्शन ट्रेडिंग सीख रहे हैं, हम फ्यूचर ट्रेडिंग कर रहे हैं, हम एक ही क्वांटिटी के साथ काम कर रहे हैं, ऑप्शन ट्रेडिंग है वो एक क्वांटिटी के साथ काम करोगे आपका घर बिक जाएगा। एक क्वांटिटी को क्या आपने कम समझ रखा है? वन लॉट के साथ काम करना, एक ऑप्शन का ट्रेड महंगा पड़ता है। एक लॉट में कम से कम भी अगर हम लोग देख के चलें पंद्रह सौ दो हज़ार रुपये का मिनिमम सा स्टॉप लॉस आता है, मिनिमम स्टॉप लॉस दो हज़ार का आ जाएगा। हो सकता है दो हज़ार रुपये में हम हमको वहाँ से दस ट्रेड करवा देंगे इक्विटीज़ के अंदर, और सीखोगे कितना आप, दस ट्रेड सीखने का मौका मिलेगा और यहाँ एक। तो इसलिए हमने कहा कि आप प्रॉफिटेबल हो, अब ऑप्शन ट्रेडिंग करो। लेकिन ये कहिए कि आप ऑप्शन ट्रेडिंग कर रहे हो, ऑप्शन ट्रेडिंग से सीख रहे हो तो हो गया, फिर सीखने में चला गया सब कुछ, है ना। <laughs> फिर वो काम करो, अच्छे से करो, एनालिसिस जो भी करनी है सीखना है, टेक्निकल एनालिसिस करनी है, इंडिकेटर जो भी लगाना है सब कुछ करके देख लो। एक बार प्रॉफिटेबल हो गए, अब ऑप्शन के अंदर काम करो। ये जो भी हैजिंग वेजिंग है, आप स्ट्राइक प्राइस चूज़ करने के कौन कौन सी तो ट्रिक्स सब लोग बताते हैं, है ना, कि फ़लानी स्ट्राइक प्राइस ये कर लो, दो मिनट में पच्चीस हज़ार रुपये। अभी सुबह हमको शायद वीडियो मेरे पेज पर आया था कि पंद्रह मिनट में पूरा लॉस रिकवर करें। ऐसे ऐसे वीडियोस आते हैं कि मतलब कुछ मैजिक ही होने वाला है, कुछ यूं हो जाएगा और आप सीधे करोड़पति बन गए। स्ट्राइक प्राइस को सिलेक्ट कर लेना है, ये सब कर लेना है, ये, ये, ये किसी strategy के अंदर नहीं आते हैं। लास्ट में आपको बस यही देखना है कि अगर बैंक निफ्टी है या फिर आप निफ्टी को ट्रेड करो या फिर निफ्टी को ट्रेड कर रहे हो तो ये मार्केट अप साइड की तरफ जा सकती है, डाउन साइड की तरफ जा सकती है। आप देखोगे यहीं पर प्राइस अगर अप में जा सकता है तो आप कॉल बाई करोगे, प्राइस नीचे जाएगा आप पुट बाई कर लोगे, या आप सेलर हो तो फिर उस हिसाब से आप कॉल और पुट को सेल करोगे। करना यही है। आप कहो कि आपको चार्ट एनालिसिस करनी आती नहीं है, आप निफ्टी में ये तक नहीं एनालिसिस कर सकते हो कि आज मार्केट की डायरेक्शन क्या रह सकती है, अप साइड या ट्रेंड डायरेक्शन का डाउन साइड की तरफ रहेगा। आप कर लो उसके अंदर स्ट्राइक प्राइस की जितनी ट्रिक्स लगानी है लगा लो, एक पैसे का फ़ायदा नहीं होना उसके अंदर। ये सारी चीज़ें सोच करके चलो। स्ट्राइक प्राइस को सिलेक्ट कर लेने से आप प्रॉफिट नहीं बना लोगे उसके अंदर। मेरे कहने का क्या मतलब है कि कोई भी चार्ट रीड करो, एटलीस्ट आपको यहाँ तक आना ही होगा कि प्राइस का मूवमेंट अप में या डाउन में एक दिशा निर्धारित करनी होगी। अब जैसे डिक्सॉन है, डिक्सॉन अपने रेजिस्टेंस पर है, जैसे ही प्राइस हमारे रेजिस्टेंस को टच किया वो नीचे की दिशा में गिर गया। तो जैसे यहाँ पर हमें मालूम है कि डेली टाइम फ्रेम पर ये एक इंपॉर्टेंट एरिया है, मारो ट्रेड यहाँ से, स्टॉप लॉस इस जगह पर रख दो, बहुत कम चांस है कि फिर आपका स्टॉप लॉस चल जाए। देखिए प्राइस कितना मूवमेंट इसने दिखाया, कितना मूवमेंट दिखाया, लेकिन हमारे एंट्री प्राइस के ही ऊपर नहीं जा पाया, स्टॉप लॉस तो छोड़ दो। तो इस तरह के एनालिसिस पहले करो, सीखो, समझने की कोशिश करो, फिर बैंक निफ्टी भी हम लोग ट्रेड करेंगे, फिर निफ्टी भी हम लोग ट्रेड करेंगे, फिर निफ्टी भी ट्रेड करेंगे। Thanks, good bye and we will meet again.